Welcome back. देखिए हम लोग vector और उसके properties को आज यहाँ पे देखेंगे। तो देखो vector जो है ये आप क्लास एलेवेंथ ट्वेल्थ से पढ़ते आ रहे हैं, तो बहुत कुछ आप ऑलरेडी जानते हैं। तो एक बार हम लोग जस्ट रिकॉल करने वाले हैं और देखने वाले हैं कि कौन-कौन सा इंपॉर्टेंट चीज़ है जहाँ से क्वेश्चन ज़्यादा बनता है और एमसीक्यू के पर्पज़ से वो आपको अच्छे से समझना चाहिए, राइट। तो हम लोग इसको एक बार रिकॉल कर लेते हैं। देख लो यहाँ पे जैसे डेफिनेशन वगैरह तो पहले से आप जानते हो, तो इस पर हम लोग बहुत ज़्यादा टाइम नहीं देंगे। सो क्या है, आपको पता है कि फिजिकल क्वांटिटीज़ की बात करें हम लोग तो ये दो तरह का होता है, एक आपका होता है स्केलर और दूसरा आपका होता है vector, राइट। अब स्केलर क्या है, तो स्केलर उस क्वांटिटी को कहते हैं जिसके पास में सिर्फ मैग्नीट्यूड हो, यानी उसको डायरेक्शन से कोई मतलब ना हो, राइट, सिर्फ उसमें मैग्नीट्यूड होगा और वो क्या कहलाता है आपका स्केलर कहलाता है। जैसे मास देख लो, वॉल्यूम देख लो, डेंसिटी, वर्क, टेम्परेचर, ये सब क्या है आपका डिस्टेंस, एरिया, रियल नंबर, ये सारा आपका स्केलर क्वांटिटी है। याद रखिए स्केलर क्वांटिटी मतलब समझ लो कि एक मैथमेटिकल कांस्टेंट जिसको कि आप आसानी से मैथमेटिकली ऐड कर सकते हो, सब्ट्रैक्ट कर सकते हो, राइट। जैसे यहाँ पे मास की अगर हम लोग बात करें तो मास क्या होता है, जैसे मान लो कि टू के जी है या थ्री के जी है और दोनों का सम निकाला जाए तो सिंपली क्या हो जाएगा, फाइव के जी हो जाएगा। तो कोई इसमें डायरेक्शन वाली बात नहीं है, सिर्फ एक वैल्यू है और ये सारा ही देखोगे वैल्यू वाइज ही है, ठीक है। तो ये सब आपका स्केलर क्वांटिटी में आता है। जबकि जब हम vector की बात करते हैं तो vector में क्या होता है, जिसके पास में मैग्नीट्यूड तो होता ही है, यानी वैल्यूज़ तो होते ही हैं, साथ में क्या होता है, डायरेक्शन होता है, ओके। तो अब जो डायरेक्शन भी होगा, मैग्नीट्यूड भी होगा, तो वो आपका vector कहलाएगा। जैसे आप एग्जांपल देख सकते हो, displacement, velocity, acceleration, momentum, force, moment of force, weight, right. जैसे मैं आपको वेट की बात बताऊं, जैसे यहाँ पे आपने मास लिया ना, ये आपका मास था। अगर हम लोग वेट का बात करेंगे तो वेट में क्या होता है, वेट जैसे आपका एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी की वजह से होता है ना, तो अब आपका जब वेट होगा तो वेट आपका एम जी के फॉर्म में होता है, mass into acceleration due to gravity. तो हो सकता है ये आपका माइनस टू जी हो, ठीक है, फिर तो माइनस टू जी होगा तो इसका मतलब है कि ये अपवर्ड है, चूँकि acceleration due to gravity, gravity आपका नीचे की तरफ होता है। फोर जी हो सकता है, ठीक है, तो फोर जी अगर होगा तो आपका ये इस तरह से डायरेक्शन में होगा। तो अब इन दोनों का आप सम निकालेंगे तो सम तो देखो एक आपका जो वैल्यू है फोर और माइनस टू ये हो जाएगा, ठीक है, लेकिन सम क्या होगा, तो सम इसका नीचे की तरफ होगा, ठीक है, क्योंकि बड़ा वैल्यू है ये फोर और एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी नीचे की तरफ होता है, ठीक है, वर्टिकली डाउनवर्ड होता है, तो यहाँ पे आपको टू, तो ये डायरेक्शन के साथ आपको ये वैल्यू मिलेगा, ठीक है। तो डायरेक्शन भी होगा, मैग्नीट्यूड भी होगा, तो आपका क्या कहलाता है, vector क्वांटिटी कहलाता है। ये सब बात आप पहले से जानते हो, ओके। अब देखिए vector क्वांटिटी को हम लोग रिप्रेजेंट कैसे करते हैं, तो देख लो यहाँ पे vector क्वांटिटी को इस तरीके से एक एरो के साथ में रिप्रेजेंट किया जाता है। ये टेल कहलाता है नीचे वाला, ऊपर वाला हेड कहलाता है। और इस vector को अगर लिखा जाएगा तो ऐसे लिखा जाएगा ए टू बी, तो ए से बी ऐसा लिखा हुआ है, यानी जो vector है वो ए से बी की तरफ डायरेक्टेड है। सो पहले ए लिखा है फिर बी लिखा है, राइट, क्लियर है, ओके।
यहाँ पे ये जो लेंथ होता है यहाँ से लेकर के यहाँ तक, इसको हम लोग बोलते हैं मैग्नीट्यूड। ओके, ये मैग्नीट्यूड कहलाता है। ये इनिशियल पॉइंट है, ये आपका सेंस है, सेंस ऑफ डायरेक्शन है कि किधर है, ठीक है। और ये जो है हमारा डायरेक्शन का पूरा लाइन भी आप ऐसे ले, ले सकते हो, ठीक है। अब देखो बहुत जल्दी जल्दी देखेंगे हम लोग कुछ चीज़ें, जैसे इक्वालिटी ऑफ vector. तो दो वेक्टर को आप इक्वल तभी बोलोगे ना जब वो डायरेक्शन में भी सेम होगा और मैग्नीट्यूड में भी सेम होगा, ठीक है। अगर निगेटिव वेक्टर की बात है तो नेगेटिव वेक्टर में क्या होता है कि मैग्नीट्यूड जो है आपका सेम रहेगा। जैसे मान लो इसका लंबाई दो मीटर है तो इसका भी लंबाई दो ही मीटर है, लेकिन डायरेक्शन क्या है एक दूसरे का अपोजिट है, तो ये आपका निगेटिव वेक्टर है, ठीक है। मैग्नीट्यूड कैसे शो करते हैं, तो किसी भी वेक्टर ए का मैग्नीट्यूड ऐसे शो किया जाता है। ओके, अगर मान लो आपका वेक्टर दो डायमेंशन में इस तरीके से है, एक्स के तरफ उसका कंपोनेंट ए एक्स है, so we can write A is equal to A X I plus A Y J. अगर ए एक्स और ए वाई इसका कंपोनेंट है along the X and Y axis, तो ऐसे लिखोगे आप। इस केस में इसका मैग्नीट्यूड क्या होगा, तो सिंपली ए एक्स का स्क्वायर हो जाएगा और ए वाई का स्क्वायर हो जाएगा, राइट। तो ये सब पहले से आप जानते हैं, ये सब बहुत सिंपल चीज़ें हैं, थ्री डायमेंशन में इस तरह से होगा। ओके, आगे देखते हैं फिर देखो टाइप्स ऑफ मैग्नीट्यूड में, तो जीरो या नल वेक्टर क्या होता है, तो इसको हम लोग ऐसे डिनोट करते हैं, उसका मतलब होता है कि मैग्नीट्यूड उसका जीरो है और उसमें डायरेक्शन है, ठीक है। ओके, तो जीरो मैग्नीट्यूड का बट कुछ ना कुछ डायरेक्शन, जिस डायरेक्शन में आप बात, इसे इसको आप पॉइंट वेक्टर भी बोल सकते हो। मान लो कि हम इस डायरेक्शन में बात कर रहे हैं ना, वहाँ पर कोई वेक्टर ये है तो ये आपका नल वेक्टर है कि डायरेक्शन तो वही होगा लेकिन इसका मैग्नीट्यूड जीरो होगा। unit vector की बात करेंगे तो unit vector में ऐसा वेक्टर लेंगे जिसका मैग्नीट्यूड वन होगा, यूनिट माने इसका वैल्यू क्या होगा, वन यूनिट होगा, ठीक है। चाहे वो वन मीटर हो, वन सेंटीमीटर हो, जो भी हो, वन यूनिट होगा, तो उसको हम लोग क्या बोलेंगे, unit vector बोलेंगे, ठीक है। लाइक एंड अनलाइक वेक्टर्स, तो अगर दोनों मान लो इस तरह से है तो ये आपका लाइक है कि जो है आपका एक एक ही डायरेक्शन में है, लेकिन अगर अनलाइक की बात करेंगे तो एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में होगा तो क्या होगा, वो अनलाइक होगा। को इनिशियल वेक्टर, जिसका पॉइंट जो, जो जिसका इनिशियल पॉइंट एक ही हो, ठीक है। जैसे देखो ये दो क्या है आपका को इनिशियल वेक्टर है। तो ये सब टर्म्स इसलिए जानना जरूरी है कि अगर आपको लिखता है तो आप समझ सको कि क्या सिचुएशन है, ठीक है। तो ये को इनिशियल हो गया। को टर्मिनस वेक्टर यानी जिसका एंड पॉइंट एक ही होगा, मतलब अलग अलग पॉइंट से तो चला है बट एक ही जगह पे एंड कर रहा है, ठीक है। तो ये क्या है आपका को टर्मिनस वेक्टर है, राइट। तो टर्मिनल पॉइंट क्या है दोनों का, वो एक ही है। चलो अब आगे देखते हैं फिर क्या है कोलिनियर एंड पैरेलल वेक्टर। तो कोलिनियर और पैरेलल वेक्टर जैसे अगर हम लोग यहाँ पे देखें तो ये पहले तो है दोनों अलग अलग चीज़, ठीक है, लेकिन दोनों का क्या रिलेशनशिप है आप इसको भी देख सकते हो। जैसे देखो कोलिनियर, हाँ दो वेक्टर अगर कोलिनियर है तो मतलब है क्या कि वो एक ही लाइन में होगा, राइट। जैसे देखो मैं बता रहा हूँ आपको, एक वेक्टर ये हो गया, एक वेक्टर ये हो गया, तो ये क्या है पूरा कोलिनियर है, ठीक है, तो पूरा सेम लाइन में है। लेकिन पैरेलल क्या होता है, तो पैरेलल देखो इस तरीके से होता है, ठीक है। अब इसका मैथमेटिकल क्या कंडीशन है वो हम लोग बात करेंगे, थोड़ा सा चेंज होता है ताकि आप कंफर्म कर सको कि पैरेलल है या कोलिनियर है, राइट।
अच्छा, a vector connecting two points है ना, दो पॉइंट को कनेक्ट करने से वेक्टर कैसे बनाते हैं। तो मान लो दो पॉइंट आपका ऐसे दिया हुआ है, ये है और ये है, ठीक है, इसको आप कनेक्ट कर रहे हो ऐसे इस टाइप से, और इसका मान लो पोजीशन वेक्टर, इसका point x one y one z one है, इसका आप मान लो एक्स टू वाई टू और जेड टू है, ठीक है। तो आप इसको कैसे लिखते हैं, तो आप सिंपली करते हैं कि एक्स, एक्स टू में एक्स वन को माइनस कीजिएगा, आई कैप लगा दीजिएगा, वाई टू में वाई वन को माइनस कीजिएगा, जे कैप लगा दीजिएगा, जेड टू में जेड वन को माइनस कीजिएगा, के कैप लगा दीजिएगा। तो इस तरीके से आपको ये वेक्टर मिल जाएगा जो कि दो पॉइंट को कनेक्ट करता है, राइट। अब देखो यहाँ पे क्या बोल रहा है, ए, अच्छा unit vector हम लोग अभी नीचे देख लेंगे, वो मैं बात कर लूँगा आगे, ठीक है। तो फिर इसके बाद आ रहा है पोजीशन वेक्टर। पोजीशन वेक्टर क्या होता है, तो पोजीशन वेक्टर देखो ये सब पूरा डेफिनेशन बहुत सारा है यहाँ पे दिया हुआ, बट ये आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। बस ये समझ लो कि अगर कोई मान लो स्पेस है ना, एक्स वाई मान लो कोई मेरा प्लेन है और इसमें मेरे को किसी, जो है वेक्टर किसी पॉइंट को शो करना है, राइट। मान लो ये पॉइंट है मेरा x one y one z one, अगर ये पॉइंट है तो इस पॉइंट को शो करने के लिए हम लोग इसको क्या करते हैं, ओरिजिन से मिला देते हैं, ठीक है। तो ओरिजिन के रिस्पेक्ट में अब ये x one y one z one जो है, ये जो पॉइंट है ये एक वेक्टर बन जाएगा। सपोज करो ये पॉइंट ए है, ये ओ है, तो अब पॉइंट ए जो था आपका, पॉइंट ए, ठीक है, इज, इसको मैं क्या कर सकता हूँ, इसको मैं रिप्रेजेंट कर सकता हूँ, is represent, represent as position vector. Position vector O A लिखा जाएगा, तो ये क्या कहलाएगा, x one i cap plus y one j cap plus z one k cap, right. तो ये जो पॉइंट था, अब उस पॉइंट का कह सकते हो कि आप पोजीशन उसका बता रहे हो कि उसका पोजीशन क्या है। तो पोजीशन बताने के लिए हम उसको ओरिजिन से ज्वाइन करते हैं, तो एक जो वेक्टर बनता है ये आपका पोजीशन वेक्टर कहलाता है, ठीक है। और इस पोजीशन वेक्टर को हम लोग फिर इस तरीके से लिख सकते हैं। ये काफ़ी हेल्प करता है आपको, अगर जो है आपको दो वेक्टर का एडिशन करना है, सब्ट्रैक्शन करना है, राइट, या कुछ और अभी आपको फिजिकल इंटरप्रिटेशन करना है, तो उसमें काफ़ी हेल्प करता है ये। तो सिंपल, बहुत बहुत, बहुत सिंपल चीज़ है, ओके। अब देखो जैसे यहाँ पे एक क्वेश्चन है, डिटरमाइन द पोजीशन वेक्टर। एक यहाँ पे देखो फार्मूला भी है, वो भी देख लो आप, ओके। क्या है फार्मूला, द पोजीशन वेक्टर, ये इसको नोट कर लो, ठीक है, कभी कभार आता है। The position vector formula is derived with the magnitude and inclined angle. The formula for position vector is equal to r cos alpha, x जो होगा आपका, एक्स जो कंपोनेंट होगा किसी भी पॉइंट का वो r cos alpha, y is r sine alpha and z, r cos beta, sorry है ना, r cos alpha x, y is r cos beta and z is r cos gamma. तो तीनों को कॉस में लेना है, cos alpha, cos beta, cos gamma, और साथ में एक मैग्नीट्यूड कोई आर ले लेना है, where r is magnitude and alpha beta gamma are the angle of vector, right. अब मान लो इसी तरीके से आपको कहीं पे क्वेश्चन दे रखा है कि determine the position vector from the given value, r आपको यानी मैग्नीट्यूड दिया हुआ है 8 है और तीनों एंगल दिया हुआ है, तो यहाँ से आप आर आसानी से निकाल सकते हो। कैसे, आप पहले एक्स निकालोगे, एक्स क्या होता है, आर कॉस अल्फा होता है, वैल्यू डाल दो, आर कॉस बावन डिग्री, ठीक है, अप्रोक्सीमेटली फाइव आएगा, वही वैल्यू आपको देगा जिसको आप जानते हो। ये तो आपको कैलकुलेटर वाला वैल्यू है, तो ये यहाँ पे एक एग्जाम्पल है, आपको एग्जाम में वही सारा वैल्यूज देता है जो आप जानते हो, ठीक है। Y R cos beta, so it gives eight cos seventy degree like this, three के इक्वल आएगा, and z is equal to r cos gamma, so r cos gamma, so it is equal to six, right. इस तरीके से अब आपका देखो तीनों वैल्यू मिल गया, एक्स फाइव मिल गया, वाई थ्री मिल गया, जेड सिक्स। आप लिख सकते हो वेक्टर क्या होगा, five i plus three j plus six के, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। तो कोई इशू नहीं है, काफ़ी आसानी से आप काम कर सकते हैं। आगे देखें representation of a displacement vector. कभी बहुत काफ़ी क्वेश्चन आप देखोगे जो एम सी क्यूज़ में आते हैं ना, तो उसमें आपसे जो है पूछा जाता है कि भाई टू वार्ड नॉर्थ दिया हुआ है या कोई वेक्टर टू वार्ड ईस्ट है या नॉर्थ ईस्ट है, ठीक है। तो आपको डायग्राम कैसे बनाना होता है, जैसे यहाँ पे आप देखोगे कि यहाँ पे जो डायग्राम आपको दिखाया गया है, तो ये देखो आपका ईस्ट है, इधर वेस्ट है, तो डायग्राम आप याद रखो कि ईस्ट ऐसे लेते हैं, वेस्ट इधर, नॉर्थ साउथ, ठीक है, ये आपको याद रहेगा। अब यहाँ पे जैसे नॉर्थ और साउथ, ये आपका अगर लिखता है क्या, अगर आपको लिखता है कि नॉर्थ ईस्ट में है, ठीक है, नॉर्थ ईस्ट में अगर लिखता है तो इसका मतलब है कि नॉर्थ और ईस्ट के बीच में नॉर्थ से वो एंगल बना रहा है, ठीक है। तो कैसे लिखता है उस पर आपको ध्यान देना है। तो अगर नॉर्थ ईस्ट लिखा है, ठीक है, तो नॉर्थ ईस्ट में हम लोग इस तरीके से लेते हैं, ठीक है। तो ये थर्टी डिग्री नॉर्थ ईस्ट है, तो नॉर्थ से थर्टी डिग्री बनेगा और नॉर्थ ईस्ट प्लेन में इसको लिया जाएगा, ठीक है। फोर्टी किलोमीटर का एक वेक्टर दिखाया गया है, यहाँ पे जो स्केल है, राइट, तो वो टेन टेन का लिया गया होगा तभी ये फोर्टी है, ten twenty thirty forty, right. इसी तरीके से आ, अच्छा यहाँ पे शायद फोर्टी का स्केल ही लिया गया है जैसा लिख रहा है ना, फोर्टी का स्केल लेंगे तो, तो ये फिर काफ़ी बड़ा वेक्टर होगा। यहाँ पे देखोगे तो ये आपका, ये इस तरफ हम लोग देख रहे हैं, ये आपका साउथ वेस्ट में है, ठीक है, थर्टी डिग्री साउथ वेस्ट, तो साउथ और वेस्ट प्लेन में है ये, थर्टी डिग्री एंगल पे है। देखते हो यहाँ पे जो है फोर्टीन किलोमीटर का स्केल लिया गया है, तो फोर्टीन, फोर्टीन का स्केल लेंगे आ, तो फिर ये आपका फोर्टी टू तो यहीं पे आ जा रहा है, तो उससे ज़्यादा ही है। तो कुछ जो है यहाँ पे आपका जो फिगर है ना वो आगे पीछे दिया हुआ है, उससे कोई मैटर नहीं है। आप जब फिगर बनाओगे तो आप अपने हिसाब से एक्यूरेट बना लेना, ठीक है। स्केल तो आप कुछ भी ले सकते हैं, कोई इशू नहीं है। आगे बढ़ते हैं यहाँ पे, फिर देखो क्या है, तो ये इंपॉर्टेंट है, जैसे कहीं पे आपको देता है एस फिफ्टी ई, ठीक है, तो एस फिफ्टी डिग्री ईस्ट है ना, आ, मतलब कि आप इसको कह सकते हैं कि साउथ ईस्ट में ये फिफ्टी डिग्री दिया हुआ है, ठीक है। तो साउथ ईस्ट, ईस्ट में अगर ये फिफ्टी डिग्री दिया हुआ है तो साउथ से एंगल बनेगा, ये आपको ध्यान देना है। प्लेन आपको ऐसे लेना है, प्लेन तो हमेशा यही रहेगा, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, और साउथ से फिफ्टी डिग्री लिया जाएगा, ठीक है। जबकि अगर आपको डब्ल्यू सिक्सटी डिग्री एस दिया हुआ है, इसका मतलब क्या है, वेस्ट साउथ है सिक्सटी डिग्री, तो आपको वेस्ट से शुरू करना है, एंगल वेस्ट से बनेगा, ठीक है, और सिक्सटी डिग्री पे।
तो कैसे लोकेट करते हैं ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर कभी फिगर वाला क्वेश्चन आता है तो उसमें आपको मैग्नीट्यूड वगैरह निकालने के लिए आपको ध्यान देना पड़ता है कि जो लिखा हुआ है उसी के हिसाब से आपका बिल्कुल फिगर बने, तो फिगर भी आप समझ ले लीजिएगा। और कुछ एग्जाम में तो डायरेक्ट आपको ऐसे एमसीक्यू में पूछ देता है कि इसको कौन सा ग्राफ जो है वो करेक्टली रिप्रेजेंट करता है, तो आप ऐसे आप देख करके आसानी से बता पाओगे कि ये जो है करेक्ट रिप्रेजेंटेशन है फॉर दिस vector, राइट। तो इस तरह से आपको काम करना है। और अगर जैसे इसका भी वैल्यू दिया रहेगा तो आपको जो भी यूनिट लेकर के वैल्यू ले सकते हो। जैसे मान लो कि आपको लिख देगा कि fifteen kilometre right, west sixty degree south, ऐसे आपको लिख दिया, ठीक है ना। तो 15 किलोमीटर आपको लेना है तो आप यहाँ पे चाहो तो जो है पाँच पाँच किलोमीटर का यूनिट लेकर के बना सकते हो। तो यूनिट का कोई इशू नहीं है, आप डायरेक्ट भी बनाओगे तो लिख देना कि भाई ये फिफ्टी में फिफ्टीन किलोमीटर है, तो जो भी आपको लेंथ दिया रहेगा, जैसे मान लो यहाँ पे आपको फोर्टी किलोमीटर दिया हुआ है, तो क्या स्केल लेते हैं वो ज़्यादा मैटर नहीं करता, बस लेंथ आपका ये कंफर्म कर रहा है कि वो फोर्टी किलोमीटर है, ठीक है। तो रफ ग्राफ होता है, बहुत एक्यूरेट हम फोर्टी किलोमीटर लेकर दिखाएं ऐसा ज़रूरी नहीं है, राइट। क्लियर हो गया जी। आगे बढ़ो, आगे बात, इसके बाद क्या है, vector addition. तो vector addition पहले से भी आप जानते होंगे, तो अगर एक ही डायरेक्शन में है तो सिंपली ऐड कर दोगे, अपोजिट डायरेक्शन में है तो वो कैंसिल हो जाएगा, एक डायरेक्शन में है ऐड हो गया, अपोजिट डायरेक्शन में है तो minus ten plus five minus five होगा, और डायरेक्शन डेफिनेटली जो बड़ा वाला है उसी का बचता है, तो ये ये डायरेक्शन बचेगा, ठीक है। यहाँ पे भी देख पाओगे माइनस फिफ्टीन प्लस फाइव ये बचेगा, ओके। यहाँ पे भी आप देख पाओगे तो ये बचेगा नेट मेरा, ठीक है। इस तरीके से है, यहाँ पे ट्वेल्व हंड्रेड ऊपर है, एट हंड्रेड नीचे है, ठीक है। तो नेट फोर्स क्या होगा, ऊपर की तरफ होगा नेट फोर हंड्रेड, चूँकि ट्वेल्व में एट आपका माइनस हो जाएगा। यहाँ पे सिक्स ऊपर में है, एट नीचे में। अब देखो जब दिखाया जाता है तो ये भी दिखा, ध्यान दिया जाता है कि इससे फोर, अगर आपको एक्चुअल रिप्रेजेंटेशन करना है तो आपको ये देखना है कि अगर मेरा ट्वेल्व हंड्रेड है तो इसका देखो इसका जो लेंथ ऑफ मैग्नीट्यूड है वो ज़्यादा है, ठीक है। जो लाइन बना हुआ है ये एरो लाइन ये लंबा है, और ये एट हंड्रेड है उससे छोटा है, तो देखो कॉम्परेटिवली उससे छोटा बना हुआ है। यहाँ पे देखो सिक्स हंड्रेड है तो छोटा है, एट हंड्रेड है तो थोड़ा बड़ा लाइन लाइन बना हुआ है, ठीक है। और यहाँ पे जो नेट बचेगा वो टू हंड्रेड न्यूटन नीचे की तरफ बचेगा डाउन। तो ये सब चीज़ें हैं जो आप पहले से भी जानते हो, एक बार हम लोग बस रिकॉल कर ले रहे हैं, ठीक है। अब कुछ ट्रायंगल ऑफ एडिशन होता है, जैसे उसमें एक है आपका ट्रायंगल ऑफ एडिशन। उसमें क्या होता है कि अगर इस तरीके से आपका कोई vector है ए बी सी, तो इसका सम क्या होगा, जीरो होगा, right. A plus B plus C equal to क्या होगा, जीरो होगा, ओके। तो ट्रायंगल ऑफ एडिशन आप पहले से भी जानते हैं कि सबको आप ऐड कर देंगे तो रिजल्टेंट क्या आता है, सम आपका जीरो होता है, ठीक है। क्लियर है। अच्छा, अब मान लो कि जैसे यहाँ पे दिया हुआ है if A B B C A C are the sides of triangle, मान लो कि इस तरह का है, जैसे आपका एक ए बी है, एक बी सी है और एक आपका ए सी है, मान लेते हैं, ठीक है। ये इसका एरो ऐसा है, मान लेते हैं ए है, ये सी है, ये बी है।
ओके, तो आप यहाँ पे कैसे, तो यहाँ पे आप देखोगे कि ए सी जो होगा, जो भी ए सी होगा ना, तो वो कैसे लिखा जाएगा, तो वो देखो टेल से शुरू करते हैं, क्योंकि इसका एरो इस तरफ से है, ठीक है। तो टेल से शुरू करेंगे तो पहले इधर ए बी को लिखेंगे और प्लस फिर क्या लिखेंगे, बी सी को। तो यानी ए बी और बी सी को सम करने से क्या मिल जाता है आपको, ए सी मिल जाता है, ठीक है। तो ट्रायंगल ऑफ एडिशन में हम लोग इसको फॉलो करते हैं कि कोई भी आप रिजल्टेंट लिख रहे हो तो उसका टेल से स्टार्ट करेंगे और डायरेक्शन की तरफ से चलेंगे, ठीक है। अच्छा, और अगर पूरा कर दिया जाए, जैसे मान लो कि ऐसे लिख दिया जाए ए बी बी सी और सी ए, ऐसे अगर लिख दिया जाए एक, एक, एक साथ, तो ये क्या होगा, ये आपका जीरो होगा। अब देख सकते हो जैसे मैं ए बी और बी सी को अलग कर दूँ, सी ए को अलग कर दूँ, तो क्या हो जाएगा, तो A B plus B C हो जाएगा इक्वल टू क्या हो जाएगा, इक्वल टू हो जाएगा आपका माइनस सी ए, ठीक है। अब माइनस सी ए को क्या लिख सकते हैं, ए सी लिख सकते हैं, तो फिर से वही चीज़ आ जाएगा। तो अगर आप, अगर आप एक ही साइकिल में घुमा देते हैं, मान लीजिए एक ही साइकिल घूम जाए, है ना, ऐसे करके ए बी बी सी और सी ए, तो ये पूरा सम क्या होगा, जीरो होगा। देखो A B B C C A zero हो गया। अब इसको फिर से आप करोगे तो वही चीज़ आ जाएगा, ठीक है। तो रिजल्टेंट को अगर आप अलग करोगे तो रिजल्टेंट अगर आपका ए सी है, यानी ए से सी की तरफ है, तो वो क्या हो जाएगा, वो ऐसे होगा, ठीक है। तो एक ही चीज़ है, कैसे भी आप देखेंगे तो आपको कोई मुश्किल नहीं होगा, राइट, क्लियर है। चलो यहाँ पे भी देखो सबका एक ही एक ही सेंस था, ए बी सी, तो सम क्या हो गया, जीरो हो गया। अगर एक ही सेंस रहेगा, मतलब कोई एक फिक्स अगर आपका रोटेशन रहता है, जैसे यहाँ पे आप देख रहे हो एंटी क्लॉकवाइज में है ना, ऐसे गए ऐसे गए ऐसे, तो पूरा जीरो हो जाएगा। और कोई रिजल्टेंट अगर निकालना चाहेंगे, जैसे ए निकालना चाहेंगे, तो बाकी के बाकी जो सम बच गया उसके इक्वल होगा, यानी क्या होगा, बी प्लस सी, इस तरह से, ठीक है, क्लियर है। तो यहाँ पे तो चूंकि ए बी सी एक ही सेंस में लिया गया है, तो minus A is equal to B plus C आप लिखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं फिर। इसी तरीके से देखो अनदर जो एक सम मेथड है वो पॉलीगन मेथड है। तो लाइक दैट ट्रायंगल जो है आप पॉलीगन को भी यहाँ पे सम कर पाएंगे, राइट। जो भी रिजल्टेंट होगा उसको आप निकाल पाओगे। जैसे देखो यहाँ से ए से स्टार्ट किया गया है, ये ए वेक्टर है, फिर ये बी वेक्टर है, फिर ये सी, सबका डायरेक्शन देखो एक ही है ना, फिर ये डी वेक्टर है, फिर ये ई वेक्टर है। अब मेरे को अगर रिजल्टेंट निकालना है तो रिजल्टेंट का जो डायरेक्शन होगा, ओके, वो क्या होगा, तो वो होगा, ये इनिशियल है, ये फाइनल है, तो इस डायरेक्शन में होगा रिजल्टेंट, ठीक है। जब रिजल्टेंट को इस डायरेक्शन में वो रखेंगे तभी क्या करेंगे, आर को लिखेंगे, फिर टेल से स्टार्ट करेंगे, A B C D E, okay, इस तरीके से होगा, क्लियर है। जो भी रिजल्टेंट होता है उसका डायरेक्शन कैसा होता है, थोड़ा उल्टा हो जाता है, जो सेंस है उसके उल्टा हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए क्या है, पैरेललोग्राम मेथड है। इसके बाद पैरेललोग्राम भी मेथड आप देख सकते हो, तो यही पैरेललोग्राम मेथड कहलाता है, ठीक है। इसको अगर आप कंप्लीट कर देंगे तो यहाँ पे भी जो रिजल्टेंट आर है वो क्या होगा, ए, और फिर आपका ये बी है, क्योंकि पैरेलल वेक्टर इक्वल होता है तो ये बी है नीचे वाला, तो ऊपर वाला भी बी होगा, so it is simply A plus B, right. ये सारी बातें हो गई। अच्छा, अब कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें और देख लेते हैं। जैसे एक आपका है scalar multiplication of vector.
Scalar multiplication of vector. Okay, जैसे मान लो कि कोई एक वेक्टर है आपका ए, हाँ, अब इसमें आपने थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया तो डेफिनेटली ये बड़ा हो गया, और इसका सिर्फ मैग्नीट्यूड में मल्टीप्लाई होता है, डायरेक्शन वही रहेगा, ठीक है। जिसको जैसे ए मेरा छोटा वेक्टर था और थ्री ए देखो मेरा कितना बड़ा वेक्टर हो गया, ठीक है। तो इसको हम लोग सिंपली ऐसे लिखते हैं, तो इसका मतलब होता है कि मैग्नीट्यूड में ओनली ओनली मल्टीप्लाई होगा, डायरेक्शन आपका क्या रहेगा वही रहेगा अगर आप किसी स्केलर से मल्टीप्लाई करते हो, राइट। फिर देखो यहाँ पे क्या है, addition formula. Addition formula again वही रिजल्टेंट वाला ही केस है, देख सकते हैं आप ए प्लस बी, इसका वैल्यू कब बनेगा, जब आप इसका टेल से चलोगे, ये ए हो जाएगा, ये आपका बी हो जाएगा, so A plus B is equal to A plus B. यही देखो वो ऊपर हमने पढ़े थे ट्रायंगल वाला। तो अब पोजीशन वेक्टर के रिस्पेक्ट में आप लिखना चाहते हैं, जिससे जहाँ पे भी ओ रहेगा ना, याद रखिए अगर ओ रहेगा तो ओ का मतलब क्या होता है कि आप पोजीशन वेक्टर बता रहे हैं, तो ओ ए का मतलब हो गया ये पोजीशन वेक्टर दिया हुआ है, फिर ओ बी, अच्छा ए बी आपको दे रखा है बी, अगर आपको ओ बी निकालना है तो ओ बी का मतलब क्या होगा, O A plus A B, right, तो ये आपका आ जाएगा। तो यहाँ पे आपको एक रिजल्ट भी देखना है, अगर आप यहाँ से बनाओगे तो ये क्या बन जाएगा, A B is equal to O B minus O A, ठीक है। तो ये भी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि अगर आपको ए बी लिखना है ना, पोजीशन वेक्टर के टर्म में अगर दिया हुआ है तो ये क्या होगा, O B minus O A होता है, ठीक है। आ, मतलब याद रखिए कोई भी वेक्टर है तो वेक्टर में पहले लास्ट वाले को लेते हैं, ठीक है, लास्ट में ए बी लिखा हुआ है और फर्स्ट में आपका ए लिखा हुआ है, ठीक है। तो पहले आप ओ बी लीजिएगा, लास्ट वाले को पहले लीजिएगा और फिर क्या कीजिएगा, फिर पहले वाले को लीजिएगा, तो लास्ट माइनस फर्स्ट करेंगे, ठीक है। इस तरीके से वेक्टर को पोजीशन वेक्टर में तोड़ा जाता है। हर जगह यही होगा। मान लो कहीं पे आपको ऐसे दिया हुआ है कि भाई ओ बी जो है वो two I plus three J है, राइट, और आपका ओ सी ये आपका दिया हुआ है थ्री जे प्लस के ऐसा, तो आपको बोलेगा भाई बताओ बी सी क्या होगा, तो बी सी क्या होगा, सिंपल ये ओ सी माइनस ओ बी होगा, यानी पहले लास्ट वाला फिर फर्स्ट वाला, ठीक है। अब ओ सी ये है पूरा, इसको इसमें आप इसको माइनस करोगे ना तो जो सेम वाला है जैसे थ्री जे थ्री जे ये आपका क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, क्योंकि दोनों में थ्री जे थ्री जे है, तो बचेगा क्या, इसके पास प्लस के बचेगा और उसके पास माइनस बचेगा टू आई, ठीक है। तो जो भी होगा, नहीं भी कटेगा तो जो बचेगा सो बचेगा, बट आपको जो मैथमेटिकल फार्मूला अप्लाई करना है वो ऐसा अप्लाई करना है, ठीक है। अब यहाँ पे देखो जैसे ये जो ए प्लस बी है इसका मैग्नीट्यूड अगर निकालेंगे तो मैग्नीट्यूड का फार्मूला क्या होता है, ये होता है यहाँ पे ए और बी के बीच का जो एंगल है ए प्लस, जैसे इसको हम लोगों ने खोला ना तो ए स्क्वायर हो गया प्लस बी स्क्वायर हो गया plus two A B cos theta हो गया। तो एक्चुअली ये हम लोग नीचे बात करेंगे कैसे निकाला जाता है, जैसे मैं आपको थोड़ा सा दिखा देता हूँ, ठीक है। अगर मान लो जैसे यहाँ पे आपका ए प्लस बी है, ओके, तो ए प्लस बी है तो यहाँ पे जो ए प्लस बी का वैल्यू है उसका स्क्वायर लेंगे, तो स्क्वायर को कैसे लिखते हैं, ए प्लस बी और डॉट ए प्लस बी, ऐसे लिया जाता है, राइट। ओके, अब देखिए यहाँ पे इसको फिर मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा A dot A plus A dot B plus B dot A plus B dot B, ऐसा हो जाएगा। ए डॉट ए को आप ए स्क्वायर लिख सकते हो मैग्नीट्यूड में। अब ये A dot B B dot A ये इक्वल होता है, आपको पता है कि डॉट प्रोडक्ट में A dot B B dot A दोनों इक्वल होता है। इसका वैल्यू क्या होता है, इसका वैल्यू होता है ए बी कॉस थीटा, ठीक है। तो ये दोनों इक्वल है, तो इसको मैं पहले ऐसे लिख देता हूँ टू ए डॉट बी के दोनों एक ही चीज़ है, प्लस बी डॉट बी को आपने बी स्क्वायर लिखा, राइट। अब देखो, अब अगर मान लो यहाँ पे ये इस केस के लिए नहीं है, मान लो कि ए और बी इन दोनों के बीच में थीटा एंगल है, यहाँ पे तो 90 डिग्री का एंगल है, तो 90 डिग्री का अगर एंगल है तो यहाँ पे तो आपका इस केस में जीरो, लेकिन दोनों ओरिजिनेट vector होना चाहिए। तो मैं यहाँ पे ये ठीक आपको दिख के बता रहा हूँ, ठीक है। सपोज करते हैं कि ये आपका ए vector है, ये आपका बी vector है, दोनों के बीच में थीटा एंगल है, तो इसके लिए फॉर्मूला लगेगा। तो अब यहाँ पे मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको A square plus two A dot B को लिखूंगा two A B cos theta plus B square, right, ये मैं लिखूंगा। इसके बाद आप देखोगे क्या हो जाएगा ये, तो ये आपका हो जाएगा ए, जैसा कि आप देख पा रहे हैं ये पूरा आ गया है, इधर आपका स्क्वायर है, तो अगर मैं स्क्वायर को हटा देता हूँ, सिंपली ए प्लस बी लिखता हूँ, ठीक है, तो स्क्वायर हट जाएगा तो पूरे पे क्या आ जाएगा आपका रूट आ जाएगा, A square plus two A B cos theta plus B square, ऐसे। यहाँ पे जो फॉर्मूला लिखा हुआ वो ऐसे ही लिखा हुआ है फॉर दिस फिगर, इस फिगर के लिए होगा जहाँ पे ए और बी के बीच में एंगल थीटा होगा, थीटा नहीं होगा जैसे यहाँ पे 90 डिग्री का है तो उस केस में ये कॉस 90 आपका होकर क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपको ध्यान देना है। तो जैसे ए प्लस बी का लिखा गया है मैग्नीट्यूड का वैल्यू, वैसे ही आप ए माइनस बी का मैग्नीट्यूड का वैल्यू आप इस तरीके से लिख सकते हो, where theta is the angle between A and B, यहाँ पर कंफर्म किया हुआ है, ठीक है जी। नेक्स्ट देखिए क्या है इसके बाद, इसके बाद है कि जो unit vector होता है, तो आपको ये पता है कि एक्स के तरफ आई लेते हैं, वाई के तरफ जे लेते हैं और जेड की तरफ हम लोग के कैप लेते हैं, ठीक है। ये चीज़ है, इंपॉर्टेंट चीज़ है, याद रखो। कोलिनियर और पैरेलल vector. अब देखो, अब यहाँ पे वो बात आ गई कि आप कैसे पता करोगे कि कोई vector कोलिनियर है या कोई vector पैरेलल है, राइट। तो अब देखिए पैरेलल पता करना तो काफ़ी सिंपल होता है, ओके। कैसे पैरेलल पता करते हैं, जैसे देखो मान लो, ध्यान दीजिए, ठीक है, जैसे मैंने ए बी निकाला, राइट, और फिर मैंने क्या निकाल लिया, मैंने फिर निकाल लिया मान लो सी डी, दो अलग अलग vector है, ठीक है, और दोनों vector आ, में क्या है कि सिर्फ किसी कांस्टेंट का फ़र्क है, किसी कांस्टेंट का फ़र्क है, मान लेते हैं ओनली ऐसे के, ठीक है। तो अब ये दोनों क्या है, ये दोनों आपका पैरेलल vector है डेफिनेटली, चूंकि दोनों का क्या है, दोनों में ये रिलेशन है। मैं आपको एक एग्जांपल दिखाता हूँ। मान लो मेरे को ए बी vector दिया हुआ है या ऐसे दिया हुआ है, मान लेते हैं, ठीक है, एम vector आपको दिया हुआ है, एम vector आपको मान लो ऐसा दिया हुआ है थ्री आई और प्लस टू जे, और फिर आपको एन vector दिया हुआ है सिक्स आई और प्लस सपोज कर लेते हैं कि यहाँ पे आपका फोर जे है ऐसा। तो आप देखोगे कि यहाँ पे आपका टू कॉमन निकल जाएगा तो ये आपका आ जाएगा three i plus two j. तो ये आप क्या आ गया, टू इंटू एम आ गया। तो यानी जो एन का डायरेक्शन है और जो एम का डायरेक्शन है वो एक ही है, और सिर्फ एक आप देख रहे हो कि यहाँ पे एक इसका स्केलर का फ़र्क है, ठीक है। तो मैं ऐसा कह सकता हूँ कि भाई मेरा अगर एम इतना बड़ा vector है तो उसी डायरेक्शन में एन है मेरा थोड़ा बड़ा है, ठीक है। तो इस केस में क्या हो गया आपका एम और एन पैरेलल हो गया, कोई डाउट नहीं है कि एम क्या हो गया, पैरेलल हो गया एन का। तो अगर दो vector के बीच में ये रिलेशन आ जाता है तो इसका मतलब क्या है कि ए बी क्या है वो आपका पैरेलल है सी डी का, राइट। अब आप ध्यान दीजिए, अगर ऐसा हो, अगर ऐसा हो कि दोनों में से, दोनों में से कोई एक vector कॉमन हो जाए, जैसे देखिए यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ A B equal to K A C, ऐसा आ जाए। अब ऐसा आ गया तो आप समझिए इसमें भी ए है, इसमें भी ए है, इसका मतलब ये है कि अब ये पैरेलल नहीं बल्कि ये कोलिनियर को बता रहा है। क्यों कोलिनियर को बता रहा है? इसलिए कि आप देखो तभी आपने एम और एन को अलग क्यों किया था, इसलिए कि दोनों का, इसको आपने एम लिया, इसको आपने एन लिया, ठीक है, ए बी को एम और सी डी को एन, तो दोनों का चूंकि दोनों पॉइंट अलग अलग है तो दोनों को हम अलग अलग vector कह सकते हैं। बट यहाँ पे आप देखोगे कि इसमें भी ए है, इसमें भी ए है, तो इसका मतलब है कि दोनों जो vector है वो एक ही पॉइंट से शुरू हो रहा है। एक अगर ए से शुरू हो रहा है, ठीक है, तो ए बी क्या है, के टाइम्स ए सी है, तो यानी ए सी हो सकता है बड़ा होगा और बी ऐसा। तो अभी देखो अब तीनों एक ही, एक ही लाइन में आ गया, क्योंकि ए दोनों का कॉमन पॉइंट है, तो कॉमन पॉइंट है तो वो कभी ऐसा नहीं हो सकता ना कॉमन पॉइंट वाला केस, क्योंकि इसमें कोई पॉइंट कॉमन नहीं है तभी ये पैरेलल है। और अगर कोई भी एक पॉइंट कॉमन है देन वो क्या होगा, तो होगा तो वो आपका कोलिनियर हो जाएगा। तो पैरेलल वाले ही केस में आपको कोलिनियर का केस मिलता है अगर कोई एक vector आपका कॉमन हो जाए। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हो डेफिनेटली अगर ए बी बराबर के ए सी है तो कॉमन है, यहाँ पे ए ए कॉमन है, राइट। यहाँ पे आप देख पाओगे, फिर यहाँ पे आप देखो बी बी कॉमन है, ये बी वाला, ये जो बी था ये और ये कॉमन है, ये भी आपका यहाँ पे, राइट। तो ये सारी बात आप देखो अगर कोई कॉमन मिलता है तो वो आपके, आपका क्या हो जाएगा, कोलिनियर हो जाएगा। और पैरेलल होने के लिए क्या चीज़ ज़रूरी है, बस ये चीज़ जो मैंने आपको बताया कि दो अलग अलग vector होना चाहिए उसमें, ठीक है, अलग अलग नहीं होगा तो वो कोलिनियर हो जाएगा, राइट, सही है। एक और तरीका है पता करने का, वो तरीका क्या है, वो तरीका ये है कि अगर आप जो है A B B C A C तीनों का वैल्यू आप निकाल लेते हो, ठीक है, और इसमें sum of any two vector is equal to third vector आता है, then A B C point क्या होगा, कोलिनियर होगा, ठीक है। मतलब आप डिस्टेंस फार्मूला का आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, आप ए बी निकाले, फिर आप बी सी निकाले और आप सी ए निकाले, ठीक है ना। तो आपने देखा कि दो vector का सम जो है तीसरे के इक्वल आ रहा है, यानी क्या, यानी बी और सी को जोड़ा, फिर सी और ए को जोड़ा, तो ये मिला करके ए बी के बराबर आ जा रहा है, तो ये क्या कोलिनियर है, तभी तो मतलब कि आ रहा है ना कि सबका डायरेक्शन भी इक्वल होगा।
बट ये वाला आपके लिए ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा, बहुत जल्दी जल्दी आप इसे काम कर पाओगे, ठीक है। आगे देखते हैं क्या relation between three coplanar vector. तो तीन वेक्टर याद रखिएगा ए बी आर, ये कोप्लेनर होता है जब आप उसको इस तरीके से रिप्रेजेंट कर सको। For there exist two unique scalar x और वाई, एक्स और वाई दो यूनिक स्केलर होना चाहिए। इसके अलावा भी कोप्लेनर चेक करने का काफ़ी आसान तरीका है ट्रिपल वेक्टर प्रोडक्ट में, ट्रिपल प्रोडक्ट ऑफ वेक्टर में, बट ये आपके लेवल से नहीं है अभी, ठीक है। वो मैंने आगे भी डिस्कस किया है दूसरे लेक्चर में, वहाँ से आप देख सकते हो, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। फिर देखिए यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, अब यहाँ पे जैसे आपको scalar product of two vector, आपको पता है कि भाई A dot B, A dot B करते हैं तो क्या होता है, ये ए का मैग्नीट्यूड, बी का मैग्नीट्यूड और कॉस थीटा होता है। ध्यान देना है कि जहाँ ए और बी के बीच का एंगल थीटा होगा, ए है बी है, इसके बीच का एंगल क्या होगा, थीटा होगा। तो ए डॉट बी को आप क्या लिखेंगे, ए बी कॉस थीटा, और इन सिंपली आप इसको ए बी कॉस थीटा लिख सकते हैं। ये स्केलर इसलिए होता है कि इसमें कोई भी डायरेक्शन नहीं होता, कोई भी इसमें जो है इसका जो वैल्यू है प्योर आपको स्केलर मिलता है, यानी आप इस, इसको मैथमेटिकली आप ऐड कर सकते हो, सब्ट्रैक्ट कर सकते हो इंडिपेंडेंटली, अल्जेब्राइकली, राइट। तो ये आपका ए बी कॉस थीटा होता है। यहाँ से आप कॉस थीटा का वैल्यू निकाल सकते हो आसानी के साथ में, कैसे, A dot B divided by simply A और बी, जहाँ ए और बी आपका क्या है, मैग्नीट्यूड है। अब यहाँ से आप बोल सकते हो कि ए वेक्टर बी के परपेंडिकुलर होगा तो यहाँ से क्या होगा, ए डॉट बी का वैल्यू क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, चूंकि परपेंडिकुलर होगा तो थीटा 90 डिग्री होगा, ठीक है, और 90 डिग्री होगा तो कॉस 90 का वैल्यू क्या होता है, जीरो होता है। सो आपको याद रखना है कि दो वेक्टर अगर परपेंडिकुलर है तो उनका डॉट प्रोडक्ट जीरो होता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत सारा क्वेश्चन इससे आता रहता है, राइट, क्लियर है, ओके। अब यहाँ से जैसे देखो ये फॉर्मूला बन गया, मैंने बता दिया आपको। अब यहाँ पे डॉट प्रोडक्ट में कुछ और भी बातें आपको याद रखनी है, जैसे देखो क्या कि I डॉट आई यानी सेम का सिमिलर unit vector का डॉट प्रोडक्ट क्या होता है, ऑलवेज वन होता है। I डॉट आई करोगे, जे डॉट जे करोगे, के डॉट के करोगे, सब आपको वन मिलेगा। जबकि अगर आप डिसिमिलर unit vector का करते हो तो आपको जीरो मिलता है, यानी आई को जे से किया, जे को के से किया, के को आई से किया, तो सब आपको जीरो मिलेगा, राइट। यहाँ पे कुछ properties याद रखो, जैसे ए डॉट बी क्या होता है, बी डॉट ए के इक्वल होता है। आई होप ये सब जानते होगे आप पहले से। ए डॉट ए को हम लोग मैग्नीट्यूड ए का स्क्वायर लिखते हैं और इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। अगर सिंपली आपका ए ऐसा दिया हुआ है और बी आपका ऐसा दिया हुआ है तो दोनों का डॉट प्रोडक्ट क्या होगा, सिंपली तो आई को आई वाले से मल्टीप्लाई करो यानी A one into B one हो जाएगा, जे को जे वाले से मल्टीप्लाई करो यानी A two into B two हो जाएगा, और के को के वाले से मल्टीप्लाई करो यानी A three into B three हो जाएगा, ठीक है। ये सब आप पहले से भी जानते होंगे। जैसे मैंने आपको बताया था कि ए प्लस बी का स्क्वायर का मैग्नीट्यूड का अगर स्क्वायर है तो आप इसको ऐसे लिख सकते हैं जैसे मैंने आपको ऊपर बताया, और फिर आपको ये पूरा वैल्यू इस तरीके का मिलेगा, ये हम ऊपर देख चुके हैं, ठीक है। कंडीशन ऑफ परपेंडिकुलरिटी, दो वेक्टर आपस में परपेंडिकुलर होगा अगर दोनों का क्या हो जाए, डॉट प्रोडक्ट जीरो हो जाए, ये मैंने आपको बता दिया।
नेक्स्ट देखो इसके बाद क्या है, vector प्रोडक्ट यानी क्रॉस प्रोडक्ट। तो क्रॉस प्रोडक्ट को कैसे हम लोग देखते हैं कि अगर ए है मान लो और बी है, दोनों के बीच में क्रॉस करना है, ठीक है, और दोनों के बीच का एंगल जो है अगेन मान लो थीटा है मेरा, ठीक है। तो जो यहाँ पे क्रॉस निकालेंगे तो क्रॉस का मतलब ये होगा magnitude of A magnitude of B sine theta, और साथ में आपको एक डायरेक्शन भी मिलेगा एन कैप, ओके। तो पहले तो इसको आप ऐसे लिख सकते हो ए बी साइन थीटा, ध्यान देना ना। तो ये जो है ध्यान देना ए क्रॉस बी का वैल्यू है, इसको कोई चेंज नहीं करना है, यही एग्जैक्टली है। हाँ, इसका अगर आप मैग्नीट्यूड निकालते हो ए क्रॉस बी का, तो फिर आपका चूंकि ये unit vector है और unit vector का मैग्नीट्यूड क्या होता है, वन होता है, तो फिर आप इसको ऐसे लिख सकते हो ए बी साइन थीटा और साथ में एन कैप का, तो एन कैप का वन हो जाएगा, तो आपको सिर्फ आपको वनली बचेगा ए बी साइन थीटा। ये सिर्फ एक स्केलर वैल्यू है, तो इसको आप इसको further A B sine theta only लिख सकते हो, ठीक है। तो आपको ध्यान देना है। तो यहाँ पे जो एन कैप है ना, ये आपको डायरेक्शन बताता है। डायरेक्शन क्या बताता है, तो ये जो एन कैप है ये याद रखिएगा ये unit vector है। unit vector कैसा unit vector है, perpendicular to plane, plane of A cross B, मतलब ए से बी की तरफ, ए से बी की तरफ जो प्लेन बनेगा उसके परपेंडिकुलर। जैसे आपको मैं यहाँ पर दिखा रहा हूँ, जैसे मान लो यहाँ पे इसकी बात करो, ठीक है, ए है और ये आपका ये बी है, ये ए है, ये मेरा बी है, अब बीच में एंगल है थीटा। तो आपको क्या करना है, आपको अपना जो राइट हैंड है ना, राइट हैंड को थंब को खड़ा करके, ठीक है, थंब को कैसे खड़ा करोगे पता है, ऐसे करके आपको इसको यहाँ पे रखना है और अपने कर्ल को आप मोड़ोगे, तो कर्ल का आप जब आपका मोड़ेगा तो आपका अंगूठा क्या आएगा, ऊपर की तरफ आएगा, ठीक है। जब आप राइट हैंड को यहाँ पे रखोगे, बिछा दोगे यहाँ पे और इस तरफ कर्ल अपने फिंगर्स को कर्ल करोगे तो आपका अंगूठा ऊपर की तरफ जाएगा। तो इस केस में जो एन कैप है, अगर ये एक्स वाई प्लेन में आपका है, सपोज करो ये मेरा एक्स वाई प्लेन में है, ठीक है, ये मेरा एक्स वाई प्लेन में अगर है तो, तो एन कैप आपका क्या आएगा, जेड डायरेक्शन में आएगा, यानी अलोंग द जेड एक्सिस आएगा, ठीक है। अच्छा, लेकिन अगर मान लो कि ये इस ऐसा रहता कि ये था मेरा, ये मैं बी को नीचे कर देता हूँ, ए को ऊपर कर देता हूँ, ठीक है, और इसको मैं ऐसे ले लेता हूँ इस डायरेक्शन में थीटा को। तो अब अगर आप करोगे तो इस केस में जब आप ए पे रखोगे अपने कर्ल को, अपने रा, राइट हैंड पाम को और कर्ल को ऐसे फिंगर को कर्ल करोगे तो आपका अंगूठा नीचे की तरफ जाएगा। तो इस केस में जो डायरेक्शन है वो माइनस जेड एक्सिस की तरफ जाता है, ठीक है। तो ये, ये जो एन कैप है ये unit vector है जो आपको डायरेक्शन बताता है कि प्लेन का डायरेक्शन किधर है। तो बहुत कॉमन सा चीज़ है, डेफिनेटली आप देख पा रहे हो इधर आप एक्स से वाई काम कर रहे हो तो एक्स से वाई काम करोगे तो पॉजिटिव जेड की तरफ होगा, यहाँ पे आप उल्टा काम कर रहे हो तो वहाँ पे माइनस जो है जेड एक्सिस की तरफ हो जाता है, ठीक है। तो सारी बातें यहाँ पे लिखी हुई हैं जो मैंने अब अभी आपको समझाया, आपको इसको अच्छे से समझ करके रखना है, राइट। अब देखो कुछ यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो है unit vector.
जैसे unit vector देख लो, unit vector काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आ, हमको लगता है नीचे भी आएगा तो वहाँ पे बात कर लेंगे, ज़्यादा बेटर रहेगा। अभी इसको रहने देते हैं, नीचे आ रहा है, ठीक है। तो ये प्रॉपर्टी इसको आप देख लो, ऐसे ही लिखते हैं, जानते हैं। कंडीशन ऑफ पैरेलल सी, दो वेक्टर को अगर आपको पैरेलल दिखाना है कि ए और बी पैरेलल है तो आप क्या करो, आप ए क्रॉस बी को जीरो दिखा दो, काम हो जाएगा। क्यों? क्योंकि पैरेलल है इसका मतलब क्या है कि थीटा जीरो है, और ए क्रॉस बी में क्या आता है, साइन थीटा आता है, और साइन थीटा क्या होगा, जीरो हो जाएगा, तो यहाँ से आपका ये जीरो होकर आपका काम बन जाता है, करेक्ट है। डायरेक्शन के बारे में मैंने आपको बता दिया है, देखो यहाँ पे दिया हुआ है डायरेक्शन कि कैसे करना है। अगर ए से बी की तरफ करोगे तो देखो ऐसे ही रखा गया है तो ऊपर की तरफ जाएगा, और नीचे करोगे तो उल्टा चला जाएगा, ठीक है। तो ये आप पहले से भी जानते हो कि मैंने आपको इसको समझा दिया। अब देखो यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट कुछ properties है वो याद रखो, जैसे ए क्रॉस बी में जहाँ वेक्टर को चेंज करेंगे तो माइनस हो जाएगा, तो याद रखिएगा कि डॉट के केस में तो कोई चेंज नहीं होता अगर आप वेक्टर को इंटरचेंज करो, लेकिन जैसे ही आप क्रॉस में करते हो तो क्या होता है, माइनस आ जाता है, डायरेक्शन उल्टा हो जाता है। मैंने अभी आपको दिखाया भी, ठीक है, डायरेक्शन दिखा करके, ये इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। अब properties देख लो तो cross product of two similar vector, एक जैसा वेक्टर का क्रॉस करेंगे तो वो क्या आएगा, वो जीरो आएगा, ठीक है। डिसिमिलर का करेंगे तो डिसिमिलर का करेंगे तो आई को जे से करेंगे तो के आएगा, जे को के से करेंगे तो आई आएगा, के को आई से करेंगे तो जे आएगा। तो एक्चुअली ये देखो इस सेंस में ये घूमता है, मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, ठीक है। जैसे ये आपका आई है, ये आपका जे है, ये आपका के है, ठीक है। अगर आप इसी सेंस में चलते हो तो आपको, जैसे आपने दो वेक्टर को मल्टीप्लाई किया आई जे को, तो तीसरा मिलेगा के, फिर आपने जे के को मल्टीप्लाई किया तो आपको आई मिलेगा, यहाँ पे देख सकते हो, और के आई को मल्टीप्लाई करोगे तो जे मिलेगा। लेकिन जहाँ आपने उल्टा किया, ये, ये आपका हो गया सेंस। अगर आपने के और अगर आपने आई और के को मल्टीप्लाई किया तो आई और के को मल्टीप्लाई करेंगे तो ये अब आप उल्टा जा रहे हो तो उस केस में आपको माइनस जे मिलेगा, ठीक है। या मान लो आप जे और आई को मल्टीप्लाई करते हो तो उल्टा जा रहे हो तो आपको माइनस के मिलेगा, तो लाइक that. तो अगर इस सेंस में जाएंगे तो आपको तीसरा वाला मिलेगा, और जहाँ इसके उल्टा चलेंगे तो आपको अपोजिट वेक्टर मिलता है। ये सब बहुत छोटी बातें हैं, पहले से आप जानते हो कि मैं एक बार बस रिकॉल करा दे रहा हूँ। अगर किसी का बहुत छूटा हुआ है तो उसको यहाँ से दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। अब दो वेक्टर ए क्रॉस बी निकालते कैसे हैं, ये एक तरीका है, बट जो आसान तरीका है मैं डायरेक्ट आपको उसी से फैमिलियर कर देता हूँ, वो हमारा डिटर्मिनेंट मेथड है। जैसे देखो ये कि मान लो आपको ए जो है इस तरीके से दे रखा है कि ए वन आई है प्लस ए टू जे है प्लस ए थ्री के है, और बी आपको मान लीजिए दिया हुआ है B one I plus B two J plus B three K, right. तो इस केस में हम लोग क्या करते हैं कि अगर हम लोग ए क्रॉस बी निकाल रहे हैं, देखो ए क्रॉस बी, तो ए क्रॉस बी कैसे निकालोगे, तो आपको डिटर्मिनेंट ले लेना है of this matrix, I J के ऊपर में लेना है, A one A two A three इसका कोएफिशिएंट ले लेना है, फिर B one B two B three इसका कोएफिशिएंट ले लेना है, और डिटर्मिनेंट को आप सोल्व करने जानते हो, डिटर्मिनेंट को आप सोल्व कर देना, आपका आसानी से ए क्रॉस बी का वैल्यू निकल जाएगा, ठीक है। तो आप पहले से करते आ रहे हैं तो आपको इसमें कोई मुश्किल नहीं होना चाहिए, राइट, क्लियर है।
तो ये देखो आ, कुछ और भी इंपॉर्टेंट properties हैं, जैसे यूनिट जो है vector के बारे में बताना आपको बाकी रह गया है, तो ज़्यादा वीडियो लंबा ना हो इसलिए मैं इसको यहाँ पे क्लोज करता हूँ। और जो unit vector है, कुछ जो इंपॉर्टेंट फार्मूलाज हैं जिससे आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन आ जाता है एमसीक्यूज़ में, वो मैं इसके नेक्स्ट लेक्चर में कंटिन्यू कर देता हूँ। तो ये जस्ट इंट्रो था, आई होप आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए सब्सक्राइब कीजिए, पढ़ते रहिए, ठीक है। Thank you very much.